Good morning students. बच्चों, मैं नीलोफर बानू आपको Hindi पढ़ाऊंगी। तो बच्चों, आज हम कक्षा 5 में Varnmala पढ़ेंगे। बच्चों, Varnmala, Varnmala तो आप पढ़ चुके हो। तो Varnmala में से हम पहले वर्ण देख लेते हैं कि वर्ण क्या है। मुख से निकली आवाज़ें वर्ण कहलाती है, यानी हमारे मुख से जो आवाज़ें निकलती है वो आवाज़ें क्या कहलाती, वर्ण कहलाती, यानी कि अक्षर कहलाती है। बच्चों, Varnmala के अंदर आप स्वर और व्यंजन सीख चुके हो। उसी Varnmala में हम आज स्वर और व्यंजन को रिवाइज करेंगे। जैसे यहाँ पर स्वर, स्वर Hindi में कितने स्वर होते हैं? 11 स्वर होते हैं। जैसे अ, आ, छोटी, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ऐसे ही Hindi में 11 स्वर होते हैं। और व्यंजन तो Hindi में, अ, 33 व्यंजन होते हैं, जैसे जो कुछ इस प्रकार है। जैसे यहाँ पर बच्चों ये व्यंजन तो आप पढ़ ही चुके हो, तो यहाँ पर आपको क से लेकर ह तक यहाँ पर व्यंजन दिए गए हैं। तो Hindi में हमारे कितने व्यंजन होते हैं? 33 व्यंजन होते हैं। बच्चों, इसके अलावा भी Hindi में कुछ वर्ण हैं जो कुछ इस प्रकार है। अब Varnmala के अंदर हमने स्वर और व्यंजन देखे, यानी मैं हमने पहले स्वर अ से स्वर देखा और उसके बाद हमने व्यंजन देखा। अब स्वर और व्यंजन की जो परिभाषा है वो हम उसे देख लेते हैं कि स्वर किसे कहते हैं। तो जिन वर्णों के उच्चारण के समय, यानी कि हम जिन वर्णों का उच्चारण करते हैं उसे बोलते हैं, उच्चारण के समय हवा जो होती है वो बिना किसी रुकावट मुख से निकलती है, वह स्वर कहलाते हैं। जिन वर्णों के उच्चारण के समय हवा बिना किसी रुकावट मुख से निकलती है वह क्या कहलाती है? स्वर कहलाते हैं। Hindi में 11 स्वर हैं जो हम अभी पहले पढ़ चुके हैं।
ऐसे ही व्यंजन, वे वर्ण जो स्वरों की सहायता से बोले जाए तथा जिनका उच्चारण करने के लिए हवा को मुँह में अलग-अलग स्थानों पर रोकना पड़े, वे व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन यानी वे वर्ण जो स्वरों की सहायता से, जैसे हमने देखा कि स्वर और व्यंजन हमने देखे कि स्वर ग्यारह होते हैं और व्यंजन तैंतीस होते हैं। तो स्वर जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं, लेकिन व्यंजन जो होते हैं वो किसकी सहायता से बोले जाते हैं? स्वरों की सहायता से वो बोले जाते हैं। और जिनका उच्चारण करने के लिए हवा को मुँह में अलग-अलग स्थानों पर रोकना पड़ता है, वे क्या कहलाएँगे? व्यंजन कहलाते हैं। तो बच्चों, हमने यहाँ पर वर्ण किसे कहते हैं वो देखा। वर्ण के दो प्रकार है, स्वर और व्यंजन। ऐसे ही हमने जो Varnmala में जो हमारा स्वर और व्यंजन आता है वो स्वर और व्यंजन हमने देखा। उसके बाद हमने स्वर की परिभाषा और व्यंजन की परिभाषा हमने यहाँ पर देखी। तो बच्चों, यहाँ पर सिर्फ इतना ही आपको ध्यान रखना है कि जो स्वर होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं और व्यंजन जो होते हैं वो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। जैसे आप व्यंजन का उच्चारण करोगे तो व्यंजन के साथ में स्वर की सहायता से ही वो बोले जाते हैं। तो यहाँ पर हमें इस बात का ध्यान रखना है और यहाँ पर आपको स्वर और व्यंजन आपको आने चाहिए। तो बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। Thank you.